15 जून दोपहर दो बजे गलवान खाटी हिमालाई की उचाईएंगों पर भारत्य सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्परल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखें वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉची कमांडोस अकेले में गुते तुश्मत जैनिकों ने फिर्टे कप्थरों की आज लेकर वाटी यूनिट पर धावा बोल दिया कभिर बैस का स्कॉर्ट थी का भारती शेथ में घुसपैटियों से सामने हुआ रिबीट स्कॉर्ट थी का दुश्मरों से सामने हुआ लेटनेंट सिंगी पेट्रूल थी टीन को जिस आँखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वोगे दूस कलंचे पिरे पत्थर और चट्टा और अंधेरा चागया छे गंटे बाद जब लेटनेंट सिंगी आँख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहार से हुई पत्थरों की उस बोचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, रभी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे बारतिय सेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी, मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा पौज़ा नहीं होगी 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 है फिल्वा था कूहाँ लुड़ाईब अको छिवए भड़िस प्रह बाल के रादो सम्टना pricing झाल झाल झाल